श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, आप लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। बसंत पंचमी का उपाय जो कि पूज्य गुरु पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताया गया है, वो हम आपको बता रहे हैं। यह उपाय हर बच्चे को करना है जो शिक्षा अध्ययन कर रहे हैं। जो बच्चे स्कूल में पढ़ाई करते हैं, कॉलेज में पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई में मन नहीं लग पाता है, वह ये उपाय को अवश्य करें। यह उपाय केवल बसंत पंचमी के दिन किया जाता है और इस उपाय को करने से आपकी बुद्धि प्रबल होती है, पढ़ाई में आपका मन लगता है, मन उच्चिष्ट नहीं होता है और आप अपने जो भी लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं पढ़ाई लिखाई में, वह आप प्राप्त करते हैं। दर्शकों, पूज्य गुरुदेव ने कहा है कि आप इस उपाय को माताएं भी अपने बच्चों के लिए कर सकती हैं। तो दर्शकों, इस उपाय को करने के लिए आपको 31 सरसों के फूल चाहिए। 31 सरसों के फूल आपको मंदिर के बाहर जहां पर पूजा की सामग्री मिलती है, फूल मालाएं वगैरह मिलती हैं, वहां पर मिल जाएंगे, या फिर आप कहीं बाग बगीचे में से भी तोड़कर ला सकते हैं। सरसों के फूल इन दिनों में बहुत अधिक खिलते हैं और मौसम का परिवर्तन होता है, इस कारण सरसों की खेती लहराती है। तो दर्शकों, इस समय आपको सरसों के फूल आसानी से मिल जाएंगे और इस उपाय को उस बालक या बालिका के हाथ से करवाना है जो शिक्षा अध्ययन कर रहे हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, उन लोगों के हाथ से इस उपाय को करवाना है। अगर वे नहीं करते हैं तो माताएं खुद अपने बच्चों की शिक्षा के लिए कर सकती हैं। तो इस उपाय को करने के लिए 31 सरसों के फूल आप ले लें और बसंत पंचमी के दिन शिवलिंग पर उन फूलों को समर्पित कर दें। बसंत पंचमी का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। माता सरस्वती का दिन होता है और माता सरस्वती को पीले कलर के फूल अति प्रिय हैं। भगवान शिव ने माता सरस्वती को वीणा प्रदान की थी, इस कारण वीणा की देवी, शिक्षा की देवी कही गई हैं, ज्ञान की देवी कही गई हैं। और ज्ञान के लिए इस उपाय को अवश्य करें। आपके बच्चों में प्रबलता आएगी और आपके बच्चे पूरी निष्ठा से पढ़ाई अच्छे से करेंगे। आपको कहना ही नहीं पड़ेगा कि आप पढ़ाई करने बैठो, आपके बच्चे अपने आप पढ़ाई करेंगे और उन्हें स्मरण भी रहेगा कि वे क्या पढ़ रहे हैं लंबे समय तक। तो दर्शकों, वीडियो कैसा लगा कमेंट द्वारा बताइएगा। हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरीके के वीडियो आपको और भी मिलते रहेंगे। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।